गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हमने करना है लेसन नंबर टेन नर्स। तो बेटा इसका सार मैंने करवा दिया था। आज हमने करना है वो प्रश्न जिसका आंसर हमने तीन चार पंक्तियों में देना है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सरस्वती की परेशानी का क्या कारण था? मतलब सरस्वती परेशान क्यों थी? तो हमारा आंसर है, सरस्वती का बेटा अस्पताल में दाखिल था, उसका ऑपरेशन हुआ था। सरस्वती उसे मिलने अस्पताल आई थी। उसका बेटा उसको उससे लिपट कर रो रहा था। सरस्वती का बेटा उसे वहाँ से जाने नहीं दे रहा था। बेटा सरस्वती की कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं था। बेटा इस प्रकार रोना, बेटे का इस प्रकार रोना और तड़फना सरस्वती की परेशानी का कारण था। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेकंड, सरस्वती ने नौ नंबर बेड वाले बच्चे से क्या मदद मांगी? तो हमारा आंसर है, सरस्वती को नौ नंबर बेड वाला लड़का ज़्यादा समझदार और अक्लमंद लगा। वह शायद दस वर्ष का था। सरस्वती ने उसे अपने पास बुलाकर कहा कि वह उसके बेटे को बातों में लगाए, क्योंकि जो सरस्वती का बेटा था वो उसको जाने नहीं दे रहा था घर, इसलिए उसे कोई कहानी सुनाए ताकि वह वहाँ से जा सके। लड़के ने उसकी बात मान ली और उसकी मदद के लिए तैयार हो गया। वह महेश को के पास जाकर बातें करने लगा और इसी बीच सरस्वती वहाँ से निकलकर बाहर चली गई। ठीक है बेटा, आगे आगे है हमारा थर्ड क्वेश्चन, सिस्टर सुसान ने महेश को अपने बेटे के बारे में क्या बताया? तो हमारा आंसर है, जब सिस्टर सुसान ने महेश को रोता देखा तो उसने महेश को बताया कि उसका बेटा भी उसकी तरह रोता रहता है, वह बहुत शरारती है, उसका नाम भी महेश है, वह अभी तीन महीने का है। उसने महेश को ये भी बताया कि जब वह उसके साथ खेलती है या उसे गाना सुनाती है तो वह बहुत खुश होता है और अपने हाथ पैर ऊपर नीचे करने लगता है जैसे कि वह नाच रहा हो। महेश के पूछने पर उसने बताया कि वह अभी बोलता नहीं है, इसलिए वह अभी अग्गू अग्गू करता है, जैसे बच्चे करते हैं ना हम्म हम्म, जब हम उससे बातें करते हैं तो बच्चे करते हैं हम्म हम्म, ऐसे आवाज़ कर निकालते हैं। ठीक है, तो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, दूसरे दिन महेश ने माँ को घर जाने की इजाज़त खुशी खुशी क्यों दे दी? तो हमारा आंसर है, महेश ने दूसरे दिन माँ को घर जाने की इजाज़त खुशी खुशी इसलिए दे दी थी क्योंकि सिस्टर सुसान के छोटे से बच्चे की बातें सुनकर उसने अपनी माँ के बारे में सोचा। उसने अपनी माँ के बारे में सोचा कि मेरी माँ कितनी मुसीबतों के साथ आती है, क्योंकि उसकी भी एक छोटी बहन है ना, उसे अपनी छोटी बहन मोना के बारे में चिंता लगने लगी, जिसे उसकी माँ पास वाले राजू के घर छोड़ आई थी। वह नहीं चाहता था कि जब वह रोए तो उसकी माँ का कष्ट बढ़े, ठीक है? आगे है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन। सरस्वती द्वारा सिस्टर सुसान को गुलदस्ता और उसके बबलू के लिए गिफ्ट पेश करने पर सिस्टर सुसान ने क्या कहा? तो हमारा आंसर है, सरस्वती द्वारा सिस्टर सुसान को गुलदस्ता और उसके बबलू के लिए गिफ्ट देने पर सिस्टर सुसान ने रंग बिरंगे फूलों वाला गुलदस्ता तो ले लिया, पर अपने बबलू के लिए गिफ्ट नहीं लिया, क्योंकि उसकी अभी ना तो शादी हुई थी और ना ही उसका कोई बच्चा था। उसने तो महेश को बहलाने के लिए झूठ ही कहा था कि उसका एक छोटा सा बबलू है। तो बेटा इस तरह जी हमारे छोट क्वेश्चन आंसर हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो बेटा अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और मैं आपके लिए वीडियो बनाती रहूँ। Take care.